हेलो एवरीवन, आप लोगों को पता है हमारी इस दुनिया में 2500 से भी अधिक सांपों की प्रजातियां पाई जाती हैं और उनमें से 500 जो प्रजाति होती हैं वो जहरीली होती हैं। आज मैं आपको उन्हीं 500 जहरीली प्रजातियों में से top 10 प्रजातियां बताऊंगी सांप की, जो कि सबसे हाई पर है। तो मैं Shahna Khan और आप देख रहे हैं OMG Shahna. तो हम स्टार्ट करते हैं, हम नंबर 10 से स्टार्ट करते हैं। तो, तो 10 नंबर पे आता है टाइपन। टाइपन ऑस्ट्रेलिया के सबसे खतरनाक सांपों में से दूसरे नंबर पर है। यह सांप इतना ज्यादा खतरनाक होता है कि एक बार में इतना ज्यादा जहर छोड़ता है कि एक बार में 12,000 पिग की जान जा सकती है। ये सांप इतना खतरनाक है कि इस सांप अगर किसी को काट लेता है तो इसका काटा हुआ इंसान कभी नहीं बचता। इसके काटने के एक घंटे बाद उस सद-, जिसको ये काटता है उसकी मौत हो जाती है। तो यहीं से गाइस आगे चलते हैं और नौवें नंबर पर आता है ब्लैक मामा। ब्लैक मामा पूरे अफ्रीका में, लगभग पूरे अफ्रीका में ब्लैक मामा पाए जाते हैं और अफ्रीका में ज्यादातर मौत इसी सांप के डसने के कारण होती है। और यह सांप अफ्रीका में जितने भी लोगों को सांप काटता है उन सभी मौतों में जिम्मेदार में सबसे नंबर 1 पे आता है। इसी की वजह से लगभग अफ्रीका में ज्यादातर सांप से काटने से मौत होती है। आप लोग को जानकर हैरानी होगी, यह पूरी दुनिया, पूरी धरती पर जितने भी सांप हैं उनमें सबसे ज्यादा तेज चलने वाले सांपों में से एक है, जो लगभग 20,000 किलोमीटर की रफ्तार से अपने शिकार का पीछा करता है। 20,000 किलोमीटर, समझ रहे हो? और खतरा महसूस होने पर यह एक से नहीं, एक नहीं, दो नहीं, 10 से 12 बार काटता है। यह सांप इतना खतरनाक है कि इसके जैसे ही यह काटता है तो इंसान की आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है और इंस-, इंसान तुरंत मतलब मरने जैसा हो जाता है। इसका अफ्रीका में यह सांप इतना ज्यादा इस मा-, मात्रा में पाया जाता है कि जैसे ही अस्पताल में मरीज पहुंचता है जिसको सांप ने काटा, तो सबसे पहले उसको इसी सांप के काटने वाला एंटीडोज दिया जाता है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं यह सांप कितना डेंजरस है। चलिए यहीं से आगे चलते हैं और नंबर 8 पर आते हैं। नंबर 8 पर आता है हमारा टाइगर स्नेक। यह स्नेक ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो इस सांप के अंदर बहुत ही हैवी मात्रा में बहुत ही खतरनाक वाला जहर होता है। अगर यह सांप किसी को काटता है तो, तो इंसान 20 से 25 मिनट पर ही मर जाता है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं ये सांप का जहर कितना ज्यादा खतरनाक है। 70% लोग इसके सांप के काटने से मर जाते हैं, लेकिन ये सांप ए, मतलब इस सांप का इतना खतरा इंसानों को नहीं होता है, क्योंकि जब इंसान से और सांप की मुठभेड़ होती है, आपस में टकराव होता है, तो यह सांप, यह सांप डर के मारे वहां से भाग जाता है। यह उसी स्थिति में इंसानों को काटता है जब ये किसी कोने में होता है, खुद को बचाने के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए काट लेता है और इसका काटा इंसान बचता नहीं है 30 से 40 मिनट। यहीं से हम आगे चलते हैं और हमारे सातवें नंबर पर आता है फिलीपीन कोबरा। मैं तो इसके बारे में बता दूं, कोबरा की, कोबरा की ज्यादातर प्रजातियां जहरीली नहीं होती, लेकिन फिलीपीन कोबरा इसका अपोजिट है। फिलीपीन कोबरा किसी को डसता नहीं है, यह अपना शिकार को दूर से ही जहर फेंक कर मारता है। मतलब आप समझ रहे हैं, यह शिकार को डसता नहीं है, दूर से ही उसको जहर फेंक कर मार देता है। मतलब 3 मीटर दूर से भी यह अपने शिकार को केवल थूक से फेंक कर, मतलब अपना जहर फेंक कर शिकार कर सकता है, उसको डस सकता है।
यह एक मात, एक बार में इतना ज़्यादा जहर मुँह से थूक देता है कि सामने वाले इंसान को बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ जाता है। इसका जहर इतना ज़्यादा डेंजरस होता है, इतना ज़्यादा डेंजरस होता है, यह सीधा आपके हृदय और आपके जो श्वास सिस्टम होता है उस पर असर करता है और इंसान को बहुत तुरंत असर होना शुरू हो जाता है। और आप मतलब समझ रहे हैं, आपके जब श्वास पर, श्वास नली पर असर पड़ता है तो सांस लेने में आपको दिक्कत होने लगती है और सीधा इंसान को हार्ट हार्ट अटैक आता है। तो आप यकीन लगाइए, इसके जहर थूकने के आधा घंटे बाद ही इंसान की मौत हो जाती है। तो यहीं से हम चलते हैं छठवें नंबर पर। तो छठवें नंबर पर आता है सौ स्केल वाइपर। यह जो स्नेक होता है, यह यह तो मतलब पूरी धरती में हर जगह पाए जाते हैं और इनकी कुछ नहीं, इनकी कुछ ज्यादा प्रजातियाँ तो जहरीली ही होती हैं। और यह सांप भारत, चीन और अफ्रीका में पाया जाता है ज्यादातर मात्रा में। वैसे तो यह हर जगह पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये ज्यादा पाए जाते हैं। ये बहुत ज्यादा डेंजरस स्नेक होते हैं। यह सांप बहुत डेंजरस होते हैं। यह सांप क्या होता है, बारिश में ही निकलते हैं और बन जाते हैं इंसानों के लिए दुश्मन। जी हाँ, जैसे ही यह स्नेक, यह वाइपर जैसे ही आपको काटता है तो आपको जिस जगह पर ये काटता है वहां उस हिस्से से बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है और इंसान आधा घंटे में ही मर जाता है। तो यही से क्या होता है, जब यह सांप इंसान को काटता है तो इंसान को बहुत ज्यादा मतलब मसूड़ से खून आने लगता है, खून की उल्टियां भी होती हैं, ब्लड प्रेशर लो हाई होता है और इंसान नतीजा क्या निकलता है, इंसान मर जाता है। तो यहीं से यहीं से हम चलते हैं अपने नंबर फाइव पर। तो नंबर फाइव पर आता है डेट एडेक्टर। यह सांप ज्यादातर ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया में और कुछ और जगह पर पाया जाता है और यह सांप घात लगाकर बैठा रहता है और जो दूसरे सांपों का शिकार करता है। यह बहुत डेंजर होता है। यह एक बार में सौ एम जी से भी ज्यादा जहर इंसान के शिकारी के मतलब शिकारी के शरीर में छोड़ देता है। यह जो स्नेक होता है यह बहुत ज्यादा जहरीला होता है, लेकिन इसको इंसानों को इस वाले स्नेक से थोड़ा सा कम खतरा होता है, क्योंकि इसका जहर जब इंसानी शरीर में बहुत धीरे धीरे फैलता है, मतलब उसको पूरे शरीर में फैलने में छह घंटे लग जाते हैं और इतनी देर में मतलब वो डॉक्टर के पास पहुँच जाता है और इंसान की जान बच जाती है। तो यहीं से हम चलते हैं अपने फोन नंबर पर और फोन नंबर पे आता है रेटल स्नेक। यह उत्तरी अमेरिका में बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। आपको यकीन नहीं होगा, यह सांप उत्तरी उत्तरी अमेरिका का सबसे जहरीला सांप है। यह स्नेक अपनी पूंछ पर बने हुए छल्लों के कारण आसानी से पहचाना जाता है। जब यह स्नेक अपनी पूंछ को हिलाता है तो एक झुनझुनी की तरह आवाज निकलती है। इसी कारण इस वाले स्नेक का नाम रेटल स्नेक पड़ा। इस सांप में ये बात बहुत ज्यादा, इस इस वाले स्नेक में ये बात बहुत ज्यादा प्रचलित है कि इस सांप के जो बच्चे होते हैं वो इनसे भी ज्यादा जहरीले होते हैं। हाँ, बच्चों में ज्यादा विष होता है और जैसे जैसे बड़े होते हैं तो इनके अंदर का जहर थोड़ा कम होता जाता है। अगर यह सांप किसी को काटे तो दस पंद्रह मिनट के अंदर अगर आपको ने उस इंसान को एंटीडोज दे दिया है तो, तो वो बच जाएगा और नहीं दिया है तो दस पंद्रह मिनट बाद ही इंसान मर जाएगा। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं यह सांप कितना ज्यादा डेंजरस है। तो यहीं पर नंबर थ्री पर आता है ईस्टर्न ब्राउन स्नेक। यह सबसे ज्यादा ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। यह ऑस्ट्रेलिया का सबसे जहरीला सांप होता है। आप इसका अंदाजा यहीं से लगा सकते हैं कि इस सांप का चौदह हजार, इस सांप के जहर का चौदह हजार हिस्सा भी अगर इंसान को लग जाए ना थोड़ा सा, तो इंसान वहीं पर मर सकता है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं यह सांप कितना ज्यादा जहरीला है। और इस सांप में सबसे ज्यादा गलत बात यह है कि यह सांप ऑस्ट्रेलिया में इंसानी जगहों पर पाया जाता है, जहां इंसान रहते बस्तियों के पास पाया जाता है। और आपको जानकर हैरानी होगी, इस सांप का एक छोटा सा बच्चा भी एक इंसान की जान ले सकता है। इस वाले स्नेक की चाल बहुत तेज होती है और एक बार खतरा महसूस होने के बाद यह यह इंसान का पीछा करके उसको मारते हैं। जब यह सांप काटता है तो बहुत ज्यादा खून आता है, बेचैनी होती है, खून की उल्टियां होती हैं और ऐसी सब शिकायतें मरीज करता है। और इस सांप के काटने के पांच मिनट बाद ही इंसान मौत के घाट उतर जाता है, मतलब इंसान मर जाता है। सिर्फ पांच मिनट के अंदर इंसान मर जाता है अगर ये सांप ने उसको काटा है तो। और यह सांप सिर्फ मूवमेंट होने पर ही अपनी प्रक्रिया बताता है, मतलब मूवमेंट होने पर ही यह इंसान को डसता है, काटता है, पीछा करता है। अगर आपका पल्ला कभी भी इस सांप से पड़ जाए ना तो आप बिल्कुल भी हिलना मत, स्थिर खड़े हो जाना एकदम से, शायद जान बच जाए आपकी। और यहीं से चलते हैं हम सेकंड नंबर पर, और सेकंड नंबर पर आता है इनलैंड टाइपन। यह जमीन पर पाए जाने वाले सभी सांपों में सबसे ज्यादा जहरीला होता है। इसके एक बाइट में 100 मिलीग्राम तक जहर हो सकता है, जो कि इतना खतरनाक नहीं है, लेकिन इतना जहर 100 इंसानों को मारने के लिए काफी है। इसका सिर्फ इतना सा जहर इतना घातक है कि यह 100 इंसानों को मौत की नींद सुला सकता है, मतलब 100 इंसान मर सकते हैं इसके सिर्फ एक बाइट, मतलब थोड़े से जहर से। इसमें खास बात एक विशेषता यह है कि यह इंसानों आबादी में रहने से इसको बिल्कुल पसंद नहीं है, इंसान इंसानी बस्तियों से इसलिए दूर ही रहता है, तो इसका पल्ला इंसानों से थोड़ा सा कम पड़ता है। और अगर बाई चांस इसका इंसानों से पाला पड़ भी जाए तो यहाँ से तो यह वहां से बचने की कोशिश करता है, काटने की कोशिश नहीं करता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि आज, आज तक कोई रिकॉर्ड दर्ज नहीं हुआ किसी को इस वाले सांप ने काटा है, इसलिए इस सांप को संत की उपाधि भी दी गई है। सबसे पहले और आखिरी नंबर पर आ गया हमारा बेलचर सी स्नेक। यह सांप पूरी दुनिया का सबसे खतरनाक जहरीला सांप है। इस सांप की कुछ बूंदों से ही कुछ बूंदों से ही एक हजार लोगों की जान जा सकती है। पर यह समुद्रों में पाया जाता है, इसलिए इंसानों को इससे ज्यादा खतरा नहीं है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, कुछ मछुआरे जो मछली पकड़ने जाते हैं तब समुद्रों में वो इसका शिकार हुए हैं। इस सांप की विशेषता यह है कि बहुत ही कम केसों में इंसानों को काटता है, बहुत ही रियल केस में ही ये इंसानों को काटता है जब इसे खतरा बहुत ज्यादा महसूस होता है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए आप लोग को video कैसे लगा। video अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को फॉलो जरूर सॉरी तो ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you. And I hope आप लोगों को video में बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी आपको। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए आप लोग को ये video कैसी लगी, और आप लोग को ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, like share subscribe. Bye bye.